कि आपकोशन है द्रॉज सरकल विद सेंटर ओ द्रॉज इस्टू कॉर्स एबी और सीडी सच दैट एबी इस नौट पैरलल तो सीडी एड वाट पॉइंट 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 इंटरसेट तो सबसे पहले आपको क्या करना है य। है यूर्फ गिल्ड पॉइंट यॉर्स एंटर लेना विदि तो हमनें क्या कriters एक शैंतर लिया पहले हो अब आपको क्या करना ह्यूम्त चर्क्रों क्या कि एक सब्सक्राइब थीक है तो इस पॉइंट जो और ओ भी थाइंटर नॉट अब आपको क्या करना है यह किससे बनाया है आमने सेकल विदा हल फ़ाफ कामपास कोई भी मेजरमेंट ले सकते हैं और आपको एक सरकल बनाना है क्योंकि इस पर मेजरमेंट नहीं दिया है next next आपको क्या करना है you have to make two chords लेकिन वो दोनों chords parallel नहीं होना चाहिए ठीक है तो हमने क्या किया a chord यहाँ पर बनाया that is your a b ठीक है दूसरा chord हमने क्या किया यहाँ बना दिया like this दोनों को touch भी नहीं किया हमने और parallel भी नहीं है तो this point is your c and d ठीक है अगें take the compass compass में आपको measurement क्या रखना है a b जो measurement है आपका उसके half से ज़्यादा always ठीक है और आपको क्या करना है take a as a center और आपको क्या करना है you have to make an arc up take down तो आपका देखो कैसे बनेगा एक उपर आ गया और एक आपका इस side बनेगा ठीक है now next same measurement में आपको b में रखना है और इसको cut करना है और इसको भी cut करना है तो दौनों फिर से two arcs बनाने है as be a center तो आपका देखो कैसे आएगा it will come like this and यहाँ पर आपका आएगा it will come like this तो this point is your suppose we have taken m और यह आपका हो गया n ठीक है अब m and n को join करना है तो we हमने इसको क्या किया join कर दिया ठीक है now अब आपको क्या करना है and this is your p यह perpendicular bisector यानि 90 degree यहाँ पर form कर रहा है and at the same time आपका क्या कर रहा है अब यह अब यहाँ पर आओ c and d में c and d में अभी आपको क्या करना है जितना length है उसके half से ज़्यादा आपको compass में fit करना है ठीक है now और you have to make an arc this side and this side तो देखो आपका arc कैसे बनेगा it will come like this और यहाँ पर बनाओगे तो इट विन कम लाइक दिस ठीक है फिर d में रखो आप और यहाँ पर एक कट मार्ग बनाओ ठीक है और d में रखे इसको भी कट मार्ग करोगा तो दिस पॉइंट इस यहाँ और m and o and o हो गया आपका पी भी हो गया और आप x and y ले लो तो हमने इसको ले लिया x इसको ले लिया y और दौनों को जॉइंट कर दो इस पॉइंट इस पॉइंट इस यॉर क्यू ठीक है ना तो ना क्यू क्या कर रहा है आपके c and d को इक्वल हाप्स में बाइसेट कर रहा है at the same time यह 90 डिग्री भी फॉर्म कर रहा है तो ना वी कैन राइट इस cq is equal to qd ठीक है अब आपको क्या करना है यह दोना पॉइंट को यह जो लाइन सेग्मेंट से आपकी mn and xy इसको एक्स्टेंड करना है जहां पर यह मीट करेंगे तो यू कैन सी कि जब हमने इसको एक्स्टेंड किया तो क्या हो रहा है देखो it will pass through your center और center point ही आपका होगा जहां पर यह intersect करेंगे तो we can now say that o is the point of intersection of two perpendicular bisectors of two chords single chord भी रहेगा तो भी आपका o से जाएगा double chord है तो भी आपका o से जा रहा है तो center से उसको कैसे भी perpendicular bisector will pass through the center only एवी इग थाजो झाग दुएबाएबाबाबाबाबाबबाब गी तीगओाई जो भी आशी तीगFr है जाएबाबाबाबबाबाबाबबाबाबाबाब।